English speaking course के डे 17 में आप सभी का स्वागत है। डे 15 और डे 16 में हमने सिंपल सेंटेंस प्रेजेंट की कैटेगरी वन और टू को देखा। आज के इस वीडियो में हम सिंपल सेंटेंस पास्ट की कैटेगरी वन और टू इन दोनों को देखेंगे। सिंपल सेंटेंस पास्ट की कैटेगरी वन की पहचान होती है कि सेंटेंस के एंड में होता है था, थे, थी, और सब्जेक्ट के बारे में सिर्फ बताया गया होता है, सब्जेक्ट की अवस्था के बारे में। जैसे वो बैठा हुआ था, वो छिपा हुआ था, वो उठा हुआ था, वो चालाक था, मैं चालाक था, मैं अच्छा था, मैं बुरा था। तो जो भी सब्जेक्ट है उसकी अवस्था के बारे में या उसकी किसी क्वालिटी के बारे में सिर्फ बताया गया होता है और सेंटेंस के एंड में था, थे, थी। कैटेगरी टू की पहचान होती है जहां पर सब्जेक्ट के पास कुछ था, जैसे मेरे पास पेन था, उसके पास किताबें थी। सब्जेक्ट में था यानी सब्जेक्ट के अंदर था। जैसे उस किताब में 400 पन्ने थे तो सब्जेक्ट है वो किताब, उस किताब में थे यानी उस किताब के अंदर थे। और सब्जेक्ट के भाई बहन, अंकल, चाचा थे, जैसे मेरे दो भाई थे, उसकी तीन बहनें थी, तो था, थे, थी यहां पर भी आएगा। बिल्कुल वैसे ही जैसे प्रेजेंट की कैटेगरी टू में यहां पर है, है, हो, हूं आता है, पास है, में है, भाई बहन है, उसी तरह से पास्ट में था, थे, थी। तो ये तो है पहचान। अब बात करते हैं ऑक्सिलरी वर्ब्स की। कैटेगरी वन के सेंटेंसेस में जो ऑक्सिलरी वर्ब्स यूज होती हैं Was या वर, सिंगुलर सब्जेक्ट्स के साथ में Was और प्लूरल सब्जेक्ट्स के साथ में वर। नेगेटिव सेंटेंस में केवल नॉट जुड़ जाता है। समय से, इसका जिक्र भी मैंने सिंपल सेंटेंसेस की प्रेजेंट की कैटेगरी वन में किया था और मैंने आपको बताया था कि जब भी समय से की बात हो, ऐसे में Was वर की जगह पर ऑक्सिलरी वर्ब Had बीन का यूज किया जाता है और नेगेटिव सेंटेंस जब बनाते हैं तो यहां पर नॉट आ जाता है, Had नॉट बीन। मैंने आपको सिंगुलर प्लूरल के बारे में एक चार्ट में बताया था। ये देखिए डे 11 की वीडियो में बताया था मैंने आपको कि ये है चार्ट सिंगुलर प्लूरल और first person singular, first person plural, second person में यू ही आता है हमेशा, जिसे प्लूरल ट्रीट करते हैं, और थर्ड पर्सन में ये सब आते हैं सिंगुलर में, ये सब आते हैं प्लूरल में। और फिर मैंने आपको ये भी बताया था कि Was वर, Was के साथ, Was किसके साथ आता है? सभी सिंगुलर सब्जेक्ट्स के साथ में, चाहे आई हो, he, she, this, that, it, सभी के साथ में Was और प्लूरल के साथ में वर, पी प्लूरल के साथ, ठीक है। और इसी तरह से मैंने समय से के लिए भी जिक्र किया था, जब मैंने आपको क्या बताया था, सिंस और फॉर का यूज। ये देखिए, से के लिए सिंस या फॉर का यूज, और ये बात बताई थी मैंने आपको डे 15 की वीडियो में। तो इन सब चीजों को मैं रिपीट नहीं कर रहा हूं, अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो वीडियो को देखिए और समझिए। अब हम अपनी ओरिजिनल स्लाइड में वापस जाते हैं। तो मैंने आपको बताया कि Was were का यूज कहां पर होता है और Had बीन का यूज समय से के केस में होता है। अभी सेंटेंसेस में आप देखेंगे। और कैटेगरी 2 में केवल एक ऑक्सिलरी वर्ब यूज होती है, Had. और जब हम सेंटेंस को नेगेटिव बनाते हैं तो नेगेटिव सेंटेंस में did not have, have आ जाता है, did not have. ये नहीं कि did not had, did not have. और कुछ केसेस में नेगेटिव सेंटेंस में Had के साथ क्या लग जाता है, नो, लेकिन Had के साथ कभी भी नॉट नहीं लगता। Had के साथ नॉट केवल पास्ट परफेक्ट टेंस में लगता है, और ये टेंस के सेंटेंस नहीं है, ये है सिंपल सेंटेंस। कैटेगरी 1 के रूल्स क्या है, affirmative, negative, interrogative, negative, interrogative sentences के आप देख सकते हैं। सब्जेक्ट के साथ में Was were, उसके बाद ऑब्जेक्ट, Was were not आ गया नेगेटिव सेंटेंस में। इंटेरोगेटिव सेंटेंस का rule, W H family member, was were, subject, object. Negative interrogative में सब्जेक्ट के तुरंत बाद नॉट, जैसा कि हमेशा होता है। और स्पेशल केसेस भी हैं जैसे हमने प्रेजेंट में डिस्कस किए। ठीक इसी तरह से कैटेगरी 2, इसके affirmative, negative, interrogative, negative, interrogative के सेंटेंसेस के रूल्स आपके सामने लिखे हैं और स्पेशल केसेस अभी हम डिस्कस करेंगे, सब क्लियर हो जाएगा। कंफ्यूजन्स भी होंगे, वो सब डाउट्स क्लियर होंगे आपके। और सेंटेंस में जब सब्जेक्ट में था या सब्जेक्ट के अंदर था या सब्जेक्ट के भाई थे, बहन थे, अंकल थे, दोस्त थे, ऐसा आता है, ऐसे में सेंटेंस को Had के साथ तो आप बना ही सकते हैं, साथ ही साथ देयर के साथ भी बना सकते हैं, there was या देयर वर, और उसके बाद हमेशा क्या आता है, नो। जिन स्टूडेंट्स ने इससे पिछली दोनों वीडियोस देखी हैं उनके लिए वीडियो को समझना बहुत आसान है। जिन्होंने नहीं देखी है उन सभी से रिक्वेस्ट है पिछली वीडियोस को देखिए और तब इस वीडियो पे आइए। अब हम मूव करते हैं आगे, एक एक करके इन्हें समझते हैं। सबसे पहले कैटेगरी 1, वो ऑफिस में था। कौन था ऑफिस में? वो सब्जेक्ट है वो, he was in the office. ये तो बहुत ही सिंपल है। यहां पर ही के साथ Was क्यों लगा? क्योंकि ही एक थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है और सिंगुलर सब्जेक्ट्स कोई भी हो उसके साथ में लगता है Was. ठीक है, नेगेटिव बनाया, वो ऑफिस में नहीं था, नॉट का यूज कर लेंगे, he was not in the office.
अब अगर इस सेंटेंस को मैं इंटेरोगेटिव बना दूँ, क्या वो ऑफिस में था, क्या से शुरुआत हो गई, तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस का रूल कहता है सबसे पहले लगता है डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर। लेकिन सवाल यह है कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आप यस या नो में दे सकते हैं? क्या वो ऑफिस में था? अगर मैं आपसे पूछूं क्या वो ऑफिस में था, तो आप कह सकते हैं यस या आप कह सकते हैं नो। तो जिस भी क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में दे सकते हैं वहां पर डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर कभी भी नहीं आता ऐसे केस में। ये तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। तो इस सेंटेंस की शुरुआत Was या वर से होगी। अब सब्जेक्ट है मेरा वो, ही, ही के साथ लगता है Was, तो Was he in the office. अब इस क्वेश्चन को देखिए, वो ऑफिस में क्या था, ये सेंटेंस क्या था, क्या वो ऑफिस में था? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप दे सकते थे यस या नो। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं वो ऑफिस में क्या था, तो आप केवल यस या नो कह देंगे तो सेंस नहीं निकलेगा कुछ भी। मैं क्या पूछ रहा हूं, वो ऑफिस में क्या था, मेरा मतलब कि वो ऑफिस में मैनेजर था, पियोन था, या क्या था। तो दो बातें हैं, या तो आप कह देंगे सर वो मैनेजर था, या आप कह देंगे सर वो पियोन था, सर वो ऑफिसर था। या आपको नहीं पता है तो आप कह देंगे सर मुझे नहीं पता कि वो क्या था। तो कुछ ना कुछ आपको बताना पड़ेगा इस क्वेश्चन का आंसर देने में। केवल यस या नो कह देंगे तो बात क्लियर नहीं होगी। तो जब भी किसी क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में नहीं दे सकते, ऐसे में क्या के लिए W H family member what का यूज किया जाता है। तो इस सेंटेंस को कैसे बनाएंगे, वो ऑफिस में क्या था, what was he in the office. ठीक है, अब देखिए इस सेंटेंस को, वो ऑफिस में था को मैंने कहा he was in the office, लेकिन वो सुबह से ऑफिस में था। सुबह से, समय से, सुबह से, दो घंटे से, दो साल से, दो दिन से, दो मिनट से, दो घंटे से, पांच बजे से, छह बजे से, सुबह से, दोपहर से। ऐसे में आप सिंस या फॉर का यूज करते हैं। ऑलरेडी समझा चुका हूं कहां पर सिंस कहां पर फॉर। सुबह से के लिए हम क्या कहते हैं, सिंस मॉर्निंग। तो वो ऑफिस में था सिंस मॉर्निंग। लेकिन आप ये जानते हैं ऐसे में था के लिए, जैसे हमने यहां Was का यूज किया, यहां पर Was या वर का यूज नहीं होता है। जब भी समय से की बात होगी क्या यूज होगा, Had बीन। तो he had been in the office since morning. Jin students को ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ पाया, इसका मतलब उन्होंने पिछली वीडियोस को नहीं देखा है, तो वो देखेंगे तो समझ में आएगा।
वो ऑफिस में कब से था। अब यहां पर मैंने क्या कहा, कब से। डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर के वीडियो में, क्योंकि ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर आएगा। कब से को कहते हैं सिंस when या फॉर हाउ लॉन्ग। ये बात मैंने आपको डब्ल्यू एच फैमिली के वीडियो में बताई है। और जब मैं आपसे पूछ रहा हूं वो ऑफिस में कब से था, यानी किस समय से था, तो यहां पर भी समय से का ही जिक्र हो रहा है, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर भी आप ऐसा ही कुछ देंगे, दो घंटे से या दो दिन से, दो मिनट से या दो बजे से। मैंने आपसे पूछा वो ऑफिस में कब से था, आप कह सकते हैं दो बजे से था या दो घंटे से था। तो समय से का यहां पर भी इस क्वेश्चन में जिक्र है। ऐसे में जो वर्ब यूज होगी वो है Had बीन। तो कैसे बनाएंगे इस सेंटेंस को? सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर सिंस when, उसके बाद Was were का यूज तो नहीं होगा, इसकी जगह पे Had बीन का यूज होगा। जब भी दो वर्ड्स का होता है ऑक्सिलरी वर्ब तो Had का यूज पहले होगा। सिंस when Had he, ही मतलब सब्जेक्ट वो, उसके बाद आएगा बीन और उसके बाद objective part in the office. तो कैसे बनेगा ये sentence? Since when had he been in the office. W H family member, auxiliary verb का फर्स्ट पार्ट, बीन आएगा सब्जेक्ट के बाद में। ऐसा ही होता है जब भी कोई ऑक्सिलरी वर्ब दो वर्ड्स की होती है तो पहला वाला वर्ड शुरुआत में और दूसरा वाला वर्ड सब्जेक्ट के बाद में, इन दी ऑफिस। अगर ये सेंटेंस नेगेटिव होता, वो ऑफिस में कब से नहीं था, तो नहीं बोले तो सब्जेक्ट के तुरंत बाद यहां पर क्या आ जाता, नॉट, क्योंकि हमेशा सब्जेक्ट के बाद नॉट आता है किसी भी नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस में। ठीक है, अब नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। एक लड़का था, ये बात मैंने आपको सिंपल सेंटेंस प्रेजेंट की कैटेगरी वन में बताया था कि जब भी सेंटेंस में आपको ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा है, आपको समझ ही नहीं आ रहा ऑब्जेक्ट है ही नहीं। अगर मैं आपसे कहूं इस सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, आप कहेंगे एक लड़का। ऑब्जेक्ट क्या है, कुछ भी नहीं। तो जब ऑब्जेक्ट नहीं है ऐसे में आप देयर का यूज कर लेते हैं, और बेहतर होता है कि देयर का यूज आप एज अ सब्जेक्ट करें, एज अ सब्जेक्ट मतलब कि देयर को एज अ सब्जेक्ट यूज करें और एक लड़का को ऑब्जेक्ट बना दें। यानी सेंटेंस को जनरली इंग्लिश नेटिव ऐसे ही बनाते हैं, देयर का यूज कर लेते हैं और देयर के बाद चूंकि एक लड़के की बात हो रही है तो देयर के बाद क्या यूज करेंगे, Was. अगर एक से ज्यादा होते, मान लीजिए मैं कहता तीन लड़के थे तो देयर वर, लेकिन अभी क्या, देयर Was अ बॉय। हालांकि इस सेंटेंस को बनाने का एक तरीका यह भी हो सकता है कि देयर का यूज आप ऑब्जेक्ट में कर लें और सब्जेक्ट एज इट इज, जैसे कि आपको लग रहा है एक लड़का, अ बॉय Was there.
तो इन दोनों तरीके से सेंटेंस को बना सकते हैं, लेकिन ये बेहतर तरीका है। यानी कि जब आपको ऑब्जेक्ट नहीं दिख रहा है तो देयर का यूज एज अ सब्जेक्ट कर लें, उसके बाद ऑक्सिलरी वर्ब Was या वर इस कैटेगरी में था, थे, थी के केस में, और उसके बाद जो भी उस सेंटेंस का आपको सब्जेक्ट दिख रहा है वो ऑब्जेक्टिव पार्ट में आ गया। ठीक है, अब इस सेंटेंस को जरा देखिए, एक लड़का ऑफिस में था। अब अगर मैं इस सेंटेंस को बनाऊं, एक लड़का था के लिए तो मैंने कहा there was a boy, office में ये ऐड हो गया, तो क्या कहूँगा, in the office, there was a boy in the office. या फिर अगर एक लड़का था को मैं इस तरह से बनाऊं, अ बॉय Was there, तो बस मुझे क्या ऐड करना है, in the office, a boy Was there in the office. अब आप देख रहे हैं मैंने दो तरीके से सेंटेंस को बना लिया है, there was a boy in the office या a boy Was there in the office, और दोनों ही तरीके बिल्कुल सही हैं। लेकिन एक चीज आप और नोट करिए, आपके सामने अगर ये सेंटेंस आ जाए, मान लीजिए इतना सेंटेंस आ गया, इसको भूल जाइए, ये देयर वाले कॉन्सेप्ट को एक सेकंड के लिए साइड करिए। अगर मैं आपसे पूछूँ बताइए एक लड़का ऑफिस में था, सब्जेक्ट कौन है, आप कहेंगे सर एक लड़का, ठीक है। और फिर मैं आपसे पूछूँ ऑब्जेक्ट क्या है, आप कहेंगे सर ऑब्जेक्टिव पार्ट में आ रहा है ऑफिस में, ठीक है। तो इस सेंटेंस को अफर्मेटिव की तरह बना लीजिए, पहले subject a boy was in the office, तो गलत तो नहीं है। वो तो जब मैंने आपको ये बताया जहाँ पर ऑब्जेक्ट था ही नहीं, तो मैंने बताया कि इस तरह से बनाओ, और उसके साथ में थोड़ा सा जोड़ दिया ऑफिस में, तो मैंने यहाँ पर जोड़ दिया in the office, in the office. लेकिन इस सेंटेंस को आप ऐसे भी तो बना सकते हैं, सब्जेक्ट है ये, ऑब्जेक्टिव पार्ट है ये, a boy was in the office. तो आप देखिए कितना इंटरेस्टिंग है। अगर किसी को आप ये सेंटेंस दें, वो ऐसे बना दे, a boy was in the office, ये भी सही है, और Was के बाद देयर लगा दे, a boy was there in the office, ये भी सही है। और चाहे तो सेंटेंस को वो ऐसे बना ले, there was a boy in the office. तो अगर मैं बात करूँ इंग्लिश नेटिव्स की, तो सबसे बेस्ट तरीका ये होता है इस सेंटेंस को बनाने का, इस तरह से वो बोलते हैं। लेकिन जब आप इंग्लिश सीखते हैं, शुरुआत आप ऐसे करते हैं, पहले आप पहचानते हैं सब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव पार्ट, इस तरह से बनाते हैं। फिर धीरे धीरे आपको जैसे जैसे नॉलेज बढ़ता है, ये आप सुनने भी लगते हैं इंग्लिश मूवीज में, सॉन्ग्स में, आप समझ जाते हैं कि ये तरीका ज्यादा यूज होता है। कुछ पेड़ थे, यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूँ कि सब्जेक्ट क्या है तो आप कहेंगे कुछ पेड़। फिर मैं पूछता हूँ ऑब्जेक्ट कहाँ है, आप कहेंगे सर ऑब्जेक्ट तो है ही नहीं। ऐसे में देयर का यूज सब्जेक्ट की तरह करना ज्यादा बेहतर है, तो देयर का यूज सब्जेक्ट में कर लो, और जिसे आप सब्जेक्ट समझ रहे हैं उसको आप ऑब्जेक्टिव पार्ट में ले आइए। देयर और Was आएगा या वर आएगा? वर आएगा। क्यों? क्योंकि एक से ज्यादा पेड़ की बात हो रही है। देयर वर फ्यू ट्रीज।
सिंपल, ठीक है। इस तरह से आप सेंटेंस को बना सकते हैं और वैसे भी बना सकते हैं, फ्यू ट्रीज वर देयर, बिल्कुल ऐसे ही फ्यू ट्रीज वर देयर। लेकिन ये बेहतर तरीका है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूं। उस जंगल में कुछ पेड़ थे, अब कुछ पेड़ थे के साथ जोड़ दिया उस जंगल में, इन दैट जंगल। अच्छा, इसी सेंटेंस को बोलने में तो मैं ऐसे भी कह सकता हूं ना, फ्यू ट्रीज वर देयर, जैसा मैंने आपको यहां बताया, few trees were there, there का यूज ऑब्जेक्टिव पार्ट में, few trees were there in that jungle. अब मैं एक छोटी सी नॉलेज की चीज आपको बताता हूं। यह है कैटेगरी वन। कैटेगरी टू के सेंटेंसेस में होता है में था, यानी सब्जेक्ट में था, यानी सब्जेक्ट के अंदर था। अब इस सेंटेंस में खासियत है, उस जंगल में कुछ पेड़ थे। अगर मैं आपसे पूछूं सब्जेक्ट क्या है, केवल इस सेंटेंस को देख के बताइए सब्जेक्ट क्या है, तो आप कहेंगे सब्जेक्ट है वो जंगल, क्योंकि उस जंगल की बात हो रही है तो वो मेरा सब्जेक्ट है, वो जंगल। उस जंगल में थे यानी उस जंगल के अंदर थे, तो आ गया वही वाला सेंस। तो में थे ये कैटेगरी टू में आएगा, ये तो कैटेगरी वन है जहां पर इस तरह का सेंटेंस मैंने आपको बताया, लेकिन कैटेगरी टू में में था वाले सेंटेंस ऐसे ही होते हैं। उस जंगल में थे यानी उस जंगल के अंदर थे, तो सब्जेक्ट होगा दैट जंग, दैट जंगल, हैड में था के लिए हैड आएगा और उसके बाद फ्यू ट्रीज। तो हो सकता है अभी आप चूंकि उस कैटेगरी को नहीं जानते हैं, आगे पढ़ने वाले हैं इसी वीडियो में, तो फिलहाल आपको समझ ना आए, लेकिन मैं लिख देता हूं, जिनको थोड़ा बहुत भी आइडिया है वो समझ सकते हैं। इस सेंटेंस को ऐसे ही बना सकते हैं, that jungle had few trees. ठीक है, ये आपकी नॉलेज के लिए। जब आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो हो सकता है इस पार्ट में आप वापस आइए, फिर देखिए इस सेंटेंस को, क्लियर हो जाएगा। कितने पेड़ थे, कितने पेड़, ये क्वेश्चन मार्क है, एक इंटरोगेटिव सेंटेंस। आप जानते हैं कितना कितने के साथ जो भी लग के आता है ये पूरा का पूरा डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर बन जाता है। तो कितने पेड़ को कहते हैं हाउ मेनी ट्रीज। आप बताइए, यहां पर ना कोई सब्जेक्ट दिख रहा है ना कोई ऑब्जेक्ट दिख रहा है, ऐसे में आप देयर का यूज करेंगे। How many trees were there. अब आप सब्जेक्ट कह लें चाहे ऑब्जेक्ट कह लें देयर को, लेकिन देयर का यूज करेंगे। How many trees were there. ठीक है, अब मूव करते हैं हमारी नेक्स्ट स्लाइड पे। कौन जगा हुआ था, ये जो कौन है जिसके बारे में मैं पूछ रहा हूं वही तो मेरा सब्जेक्ट है, क्योंकि अगर इस क्वेश्चन का आंसर हो राहुल जगा हुआ था तो सब्जेक्ट कौन है? राहुल। रवि जगा हुआ था तो सब्जेक्ट है रवि। मैं जगा हुआ था, आप जगे हुए थे, हम जगे हुए थे, वो जगे हुए थे, जो भी जगा हुआ था वही तो सब्जेक्ट था, क्योंकि उसी के बारे में तो बताया गया है कि वो जगा हुआ था। तो जब डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहा हो, ऐसे में इस तरह से इंटेरोगेटिव सेंटेंस को बनाया जाता है, इस तरह से नहीं। तो इस तरह से बनाया जाता है तो कौन जगा हुआ था? हु, हु के साथ वॉज, जगा हुआ को हम क्या कहते हैं? अवेक। Who was awake. पिछले वीडियो अगर आपने देखे हैं तो इस बात को समझना कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि मैंने इस तरह के कई एग्जाम्पल आपको दिए थे। कौन-कौन ऑफिस में थे। अब इसमें भी आप देखिए, जो ऑफिस में थे वही तो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है। कौन-कौन को क्या कहते हैं? Who all, who all were in the office. अब आपको कुछ याद आया? मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया था? यहां पर जैसे किसी ऑक्सिलरी वर्ब के बाद तुरंत ही ऑब्जेक्टिव पार्ट आ रहा है, ऐसे में यहां पर आप देयर का यूज कर सकते हैं ना। तो जनरली यहां पर देयर का यूज किया जाता है। अगर आप नहीं भी करेंगे तो सेंटेंस सही है, लेकिन मैं बता रहा हूं कि इस तरह से देयर का यूज करते हैं। Who all were there in the office, कौन-कौन ऑफिस में थे। वहां किसका भाई था? किसका भाई, किसकी बहन, किसके दोस्त, ये सब एक साथ डब्ल्यू एच फैमिली का पार्ट बन के आ जाते हैं। किसका भाई? हुज ब्रदर वॉज देयर। वहां कौन सी शर्ट रखी हुई थी? कौन सी शर्ट, इसको डब्ल्यू एच फैमिली के मेंबर में मैंने आपको बताया था, विच शर्ट। और रखी हुई, रखने को कीप कहते हैं, रखी हुई के लिए हम थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, kept. Which shirt was, which shirt was kept there, वहां आ रहा है ना, तो देयर। यहां पर आप देख रहे हैं कि इन दोनों ही सेंटेंसेस में वहां आ रहा है, तो वहां के लिए मैंने देयर का यूज करना ही करना है, ये तो करना ही पड़ेगा, है ना। अच्छा, एक बात हमेशा याद रखिए कि जैसा कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि जब भी आप देखते हैं देयर को ऑब्जेक्टिव पार्ट में अकेला आ रहा है, इससे पहले इंग्लिश नेटिव बोलते वक्त ओवर का यूज भी कर लेते हैं। ये बहुत ही कॉमन प्रैक्टिस है। Which shirt was kept over there, तो देयर या ओवर देयर मीनिंग बिल्कुल सेम है, बोलने का एक स्टाइल है। आप में से कितने क्लास में थे? मान लीजिए इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको दूं, हम पांच लोग क्लास में थे, तो हम पांच लोग क्लास में थे, क्लास में तो हो गया ऑब्जेक्टिव पार्ट, हम पांच लोग ये हो गया सब्जेक्ट। तो जो ये पूछ रहा है आप में से कितने, ये डायरेक्ट सब्जेक्ट को ही रेफर कर रहा है। आप में से कितने, how many of you were ऑब्जेक्टिव पार्ट क्लास में in the class. How many of you were in the class. अब यहाँ पर एक चीज आप और नोट कर सकते हैं, how many of you were, आप देख रहे हैं ऑक्सिलरी वर्ब आई, उसके तुरंत बाद प्रेपोजिशन आ गया और ये पूरा ऑब्जेक्टिव पार्ट है। तो मैंने आपको क्या बताया अभी थोड़ी देर पहले देयर में, कि आप यहाँ पर देयर का यूज कर सकते हैं। इंग्लिश नेटिव कुछ इस तरह से बोलते भी हैं। तो दोनों तरीके से सेंटेंस को बना सकते हैं। How many of you were in the class या how many of you were there in the class. अब हम आ गए हैं कैटेगरी टू में। पास था, उसके पास पैसे थे। किसके पास पैसे थे? उसके पास, यानी सब्जेक्ट कौन है? वो। इस तरह से देखना है, सब्जेक्ट है वो। अगर कोई लड़का है तो ही, लड़की है तो शी। सबसे पहले ही सब्जेक्ट, उसके बाद हैड, उसके बाद ऑब्जेक्टिव पार्ट। पैसे, पैसे का मतलब मनी, ही हैड मनी। मेरे पास पेन नहीं था, पास था आ गया, ठीक है, कैटेगरी टू। किसके पास नहीं था? मेरे पास, तो सब्जेक्ट कौन है? मेरे नहीं, सब्जेक्ट है मैं, ठीक है। ये बात मैं पहले भी समझा चुका हूं आपको। आपको अपने आप से पूछना है कौन था वो जिसके पास पेन नहीं था? मैं। तो सब्जेक्ट हूं मैं, नेगेटिव सेंटेंस है, नेगेटिव सेंटेंस में तो did not have आता है। I did not have a pen. अब यहां पर एक इंटरेस्टिंग चीज और है। मैंने कहा मेरे पास पेन नहीं था, मैंने ऐसा तो नहीं कहा दो पेन नहीं थे, चार पेन नहीं थे, मेरी काउंटिंग की बात तो नहीं हो रही है। ऐसे में जब काउंटिंग की बात ना हो, ऐसे में आप हैड के साथ नो इस तरह से भी नेगेटिव सेंटेंस को बना सकते हैं। और ये बात मैंने आपको प्रेजेंट की कैटेगरी टू में बताया था, ये तो पास्ट है। प्रेजेंट की कैटेगरी टू में हैज नो या have no, यहां पर हैड नो। तो यहां पर इस सेंटेंस को ऐसे ही बना सकते हैं, I did not have a pen और या फिर I had no pen. अब इस सेंटेंस में देखिए, मेरे पास दो पेन नहीं थे। अब यहां पर हो गई काउंटिंग, दो पेन, तीन पेन, दो किताबें, चार पेंसिल। तो जब काउंटिंग हो जाती है, ऐसे में तो आप हैड के साथ नो वाले कॉन्सेप्ट को यूज नहीं कर सकते, है ना। ये बात ऑलरेडी बताई थी मैंने आपको प्रेजेंट की कैटेगरी में। तो यहां पर इस सेंटेंस को बनाने का एक ही तरीका है, पास था आ रहा है, ठीक है, कैटेगरी टू है, सब्जेक्ट हूं मैं, नेगेटिव सेंटेंस है, I did not have two pens. अब देखिए इस सेंटेंस में आपके पास पानी था क्या? अगर मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछूं, आप कह सकते हैं हाँ या आप कह सकते हैं नहीं, यानी यस या नो में आप आंसर दे सकते हैं। इसलिए क्या के लिए डब्ल्यू एच फैमिली का कोई भी मेंबर नहीं यूज होगा। इंटरोगेटिव सेंटेंस है क्योंकि प्रश्नवाचक है, पास था आ रहा है, अंडरस्टूड है, कैटेगरी टू है, ठीक है।
अब इंटेरोगेटिव सेंटेंस का रूल कहता है डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर यहाँ पर है नहीं, डिड से शुरू होगा। आपके पास कौन था वो जिसके पास पानी था? आप। तो सब्जेक्ट है आप, आपको कहते हैं यू. डिड यू हैव पानी के लिए वाटर। आपके पास पानी था क्या? Did you have water? अच्छा, इस क्वेश्चन में देखिए आपके पास क्या था, यहाँ पर भी क्या आ रहा है, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर आप यस या नो में नहीं दे सकते, आपको बताना होगा कि आपके पास क्या था। मैं आपसे पूछ रहा हूं आपके पास क्या था, तो या तो आप ये कह सकते हैं मेरे पास कुछ नहीं था, या फिर आप कह सकते हैं मेरे पास लैपटॉप था, मेरे पास पानी था, मेरे पास पेन था। तो केवल यस या नो में आंसर नहीं दे सकते, इसलिए क्या के लिए क्या आएगा? What. What did, आपके पास सब्जेक्ट है आप, what did you have, simple, what did you have. अब हैव के बाद कोई भी ऑब्जेक्टिव पार्ट यहां पर है ही नहीं, तो इसलिए कुछ कहा ही नहीं। What did you have. किसके पास मोबाइल था? अब देखिए कौन था वो जिसके पास मोबाइल था? जिसके पास मोबाइल था वही तो मेरा सब्जेक्ट था, लेकिन उसी के बारे में पूछा गया है। तो जब डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर सब्जेक्ट के बारे में ही पूछ रहा है, ऐसे में इस रूल के हिसाब से चला जाएगा। किसके पास मोबाइल था? कौन था वो जिसके पास मोबाइल था? हु, कौन, हु हैड मोबाइल. अब इस सेंटेंस में क्या आ रहा है? किसके पास किताब नहीं थी, यानी ये प्रश्नवाचक भी है, इंटेरोगेटिव भी है और नेगेटिव भी है, नेगेटिव भी है, इंटेरोगेटिव भी है। और जिसके पास किताब नहीं थी वही तो सब्जेक्ट था। अगर मैं इसका आंसर कर दूं, राम के पास किताब नहीं थी, यानी सब्जेक्ट कौन है? राम। मेरे पास किताब नहीं थी, यानी सब्जेक्ट हूं मैं। आपके पास किताब नहीं थी, यानी सब्जेक्ट है आप। तो जब मैं कह रहा हूं किसके, तो सब्जेक्ट के बारे में ही पूछा गया है, तो डब्ल्यू एच फैमिली रेफर कर रहा है डायरेक्ट सब्जेक्ट को। और नेगेटिव भी है sentence, did not have, who did not have a book. तो मुझे लगता है कि देखिए, अगर आपने पिछले वीडियोस को देखा है तो आपके लिए समझना आसान है कि स्पेशल केस क्या होते हैं। अगर पिछले वीडियो को नहीं देखा है, क्योंकि वहां पर मैंने डिटेल में समझाया है कि क्यों हम इस स्पेशल केस का यूज कर रहे हैं। अच्छा, नेक्स्ट स्लाइड में हम मूव करते हैं। उस ग्लास में पानी था, में था आ गया। में था का मतलब यहां पर क्या सेंस निकल रहा है? उस ग्लास के अंदर पानी था। तो में था का मतलब यह आना चाहिए कि सब्जेक्ट के अंदर, सब्जेक्ट है वो ग्लास, अफर्मेटिव सेंटेंस है, में था आ गया, सब्जेक्ट हैड, उस ग्लास में पानी था, that glass had water, that glass had water. अब पॉइंट ये है कि इसी सेंटेंस को एक और तरीके से बना सकते हैं। में था के लिए आप देयर का भी यूज कर सकते हैं। There was, ऑब्जेक्ट क्या है? पानी। देयर वॉज वाटर उस ग्लास में, इन दैट ग्लास।
तो ये दो तरीके हो सकते हैं इस सेंटेंस को बनाने के। उस घर में दरवाजा नहीं था, यहां पर भी आ गया में था, यानी उस घर के अंदर दरवाजा नहीं था, तो के अंदर का सेंस आ रहा है, सब्जेक्ट है वो घर, दैट हाउस। तो या तो हम बनाएंगे नेगेटिव सेंटेंस है, that house did not have दरवाजा, did not have a door. और इसी सेंटेंस को देयर के साथ कैसे बना सकते हैं? देयर Was नो, नो आएगा ना क्योंकि नेगेटिव सेंटेंस है, देयर Was नो डोर उस घर में, इन दैट हाउस। अच्छा, अब एक बात और सोचिएगा, देखिए उस ग्लास में पानी था, ये हमने दो तरीके से बनाया। उस घर में दरवाजा नहीं था, इसको भी हमने दो तरीके से बना लिया, देयर के साथ भी बना लिया और में था के लिए जो ओरिजिनली Had का यूज करते हैं तो नेगेटिव में डिड नॉट हैव का यूज करके भी हमने बना लिया। लेकिन ये भी तो है, आप Had के साथ नो करके बना सकते हैं ना, क्योंकि यहां पर जो मेरा ऑब्जेक्ट है दरवाजा, उसकी काउंटिंग नहीं हो रही है, दो दरवाजे, तीन दरवाजे, चार दरवाजे, जैसे यहां पर हो रही है। यहां पर काउंटिंग हो रही है, तो जब काउंटिंग होती है तब तो Had नो नहीं कहते आप, केवल डिड नॉट हैव के साथ बनाएंगे। लेकिन जब काउंटिंग होती है, काउंटिंग नहीं होती है तो Had नो का यूज कर सकते हैं। उस घर में दरवाजा नहीं था, that house had no, had no door. देखिए कितना इंटरेस्टिंग है। तो एक ही सेंटेंस को बनाने के देखिए तीन तरीके हो गए। और इस सेंटेंस को जब आप बनाएंगे, उस घर में दो दरवाजे नहीं थे, तो काउंटिंग हो गई, ऑब्जेक्ट की काउंटिंग हो गई है, इसलिए Had नो तो नहीं आएगा। डिड नॉट हैव के साथ आप बना सकते हैं, that house did not have two doors, that house did not have two doors, एक तरीका ये। और देयर के साथ देयर वर नो, नेगेटिव है, there were no two doors उस घर में, इन दैट हाउस। तो दोनों को लिख देता हूं, देखिए, तो देखिए दोनों सेंटेंसेस मैंने लिख दिए। पहला that house didn't have two doors, यहां पर मैंने डिड नॉट की जगह पे कॉन्ट्रैक्शन डिंट का यूज कर लिया। इसे डिंट या डिडंट दोनों तरीके से बोला जाता है, डिंट या डिडंट। जब आप कॉन्ट्रैक्शन का यूज करते हैं तो आपकी इंग्लिश में एक फ्लो आता है, डिड नॉट की जगह पे didn't, that house didn't have two doors, और देयर के साथ there were no two doors in that house. इस ग्लास में कितना पानी था, कितना, कितने के साथ जो भी आता है पूरा का पूरा डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर बन जाता है। इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। कितना पानी, how much water, did, subject क्या है, इस ग्लास में कितना पानी था, किसमें था, इस ग्लास में, तो सब्जेक्ट है ये ग्लास, ये ग्लास के लिए this glass, how much water did this glass have.
एक तरीका तो ये हो गया, how much water did this glass have. दूसरा तरीका, चूँकि यहाँ पर में था आ रहा है, में था तो किसी चीज के अंदर था की बात हो रही है, तो देयर के साथ सेंटेंस को बना सकते हैं। तो कैसे बनाएँगे? हाउ मच वाटर, अब उसके तुरंत बाद ऑक्सिलरी वर्ब आनी है। यहाँ पर तो ऑक्सिलरी वर्ब देयर के साथ में वॉज या वर है। How much water was there, was के बाद क्या आएगा? देयर। क्यों? देयर का यूज कैसे कर रहे हैं? As a subject. How much water was there, कहाँ पर? इस ग्लास में। तो कितना पानी था, इसके लिए तो how much water was there, इस ग्लास में, इन दिस ग्लास। देखिए कितना इंटरेस्टिंग, किस ग्लास में पानी था, कौन से ग्लास में पानी था। अब यहाँ पर ये जो ग्लास है ना, कौन सा ग्लास, यानी किस ग्लास में, यही तो मेरा सब्जेक्ट है। अगर मैं कहूँ लाल वाले ग्लास में, तो लाल वाला ग्लास मेरा सब्जेक्ट है। लाल वाले ग्लास में पानी था, यानी लाल वाला ग्लास है सब्जेक्ट। हरे वाले ग्लास में, स्टील के ग्लास में, कांच के ग्लास में, जिस भी ग्लास में पानी था वही तो मेरा सब्जेक्ट है। तो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर सीधे सब्जेक्ट को रेफर कर रहा है, ये वाली कैटेगरी आएगी। विच ग्लास, कौन सा glass, which glass had water. अब इस सेंटेंस को मैं देयर के साथ कैसे बनाऊँ, अगर आपको ध्यान हो तो जरा सोचिए, मैंने आपसे पिछले वीडियो में प्रेजेंट में जब मैं आपको ये समझा रहा था देयर वाला यूज, मैंने आपसे क्या कहा था कि जब आप सेंटेंस को हैड इस फॉर्मेशन में बनाते हैं, हैड डिड नॉट हैव इस तरह से, यानी इस तरह से, तो, तो आप अपने आप से पूछते हैं कौन सा ग्लास, तो कौन सा ग्लास की इंग्लिश तो होती है विच ग्लास, ठीक है। लेकिन जब आप देयर के साथ बनाते हैं तो किस ग्लास में, इन विच ग्लास, ये पूरा डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर है। ये बात मैंने उस वीडियो में समझाई थी, और जब आप Practice करेंगे तो आपको ये आइडिया बेहतर होगा। यहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर आएगी इन विच ग्लास, किस ग्लास में, ये पूरा बना डब्ल्यू एच फैमिली का member. In which glass was there, objective part पानी, in which glass was there water. तो दो तरीके से सेंटेंस को बना सकते हैं, विच ग्लास हैड वाटर या फिर in which glass was there water. और दोनों ही तरीके बिल्कुल सही हैं, दोनों यूज होते हैं। किन घरों में नल नहीं थे, अब ये नहीं वाला आ गया पास्ट में, किन घरों में नल नहीं थे, कौन से घरों में नल नहीं थे, which houses, which houses did not have नल, नल को क्या बोलते हैं? Tap. Which houses did not have taps. और अगर इसी सेंटेंस को मैं देयर के साथ बनाऊं तो इन विच हाउसेस, ये पूरा बन जाएगा डब्ल्यू एच फैमिली का पार्ट। जैसे किस ग्लास में ये पूरा बन गया था, in which houses were there no taps, were there no taps, no आएगा। और वर क्यों आ रहा है? क्योंकि नल जो है एक से ज्यादा है। In which houses were there no taps. तो आप देख रहे हैं ये इंटरेस्टिंग बहुत ज्यादा है कि जब आप सेंटेंस को देखिए, इन सभी सेंटेंसेस में में था आ रहा है। में था का मतलब क्या आ रहा है? के अंदर था। किस ग्लास में पानी था? जिस भी ग्लास में पानी था उस ग्लास के अंदर था, यानी सब्जेक्ट के अंदर था। किन घरों में नल नहीं थे? किन घरों में, यानी किन घरों के अंदर नल नहीं थे। सब में में था आ रहा है तो कैटेगरी 2 है। इस तरह से भी बना सकते हैं, इस तरह से भी बना सकते हैं। इस तरह से जब बनाएंगे तो ये पूरा डब्ल्यू एच फैमिली का पार्ट बन रहा है। किन घरों में, तो पहले ऐसे समझ लीजिए नल नहीं थे, there were no taps. Question है वर देयर नो टैप्स, किन घरों में, in which houses were there no taps. तो Practice से ये ज्यादा क्लियर होता जाता है। अच्छा, अब नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। उसके दो भाई थे। अब यहां पर भाई बहन वाली बात आ गई कि सब्जेक्ट के कितने भाई थे, बहन थी, अंकल थे, चाचा थे, दोस्त थे, इस तरह की चीजें। किसके थे? उसके थे। सब्जेक्ट कौन है? वो। अगर कोई लड़का है तो ही, लड़की होती तो she. He had, he had two brothers. अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई बहन थे, देखिए ये पूरा एक अंडरलाइन लगी हुई है, इसका मतलब इस कैटेगरी के साथ भी आप देयर का यूज करते हैं, भाई बहन थे ऐसे में भी आप देयर का यूज करते हैं। तो इसी सेंटेंस को जब देयर के साथ बनाया जाएगा, there were two brothers of his, ये बात मैंने आपको प्रेजेंट में भी समझाई थी कैसे इस सेंटेंस को बना रहे हैं। देयर वर टू ब्रदर्स, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव पार्ट, वो देयर के बाद ऑक्सिलरी वर्ब, उसके बाद वो ऑब्जेक्टिव पार्ट आया, और जो सब्जेक्ट है जैसे यहां पर ही, तो ये ऑब्जेक्ट में बदल गया, तो ऑब्जेक्टिव पार्ट की तरह आ गया, there were two brothers of his. अगर होता मेरे दो भाई थे, आई हैड टू ब्रदर्स, या there were two brothers of mine. अगर होता उसके दो भाई थे, कोई लड़की, she had टू ब्रदर्स, या there were two brothers of hers. तो हर्स, माइन, योर्स, आर्स, ये बात मैंने आपको उस वीडियो में बताई थी प्रेजेंट में। उसका कोई भाई नहीं था। अब इस सेंटेंस को कैसे बनाएं? नेगेटिव है, उसका कोई भाई नहीं था। ही did not have, कोई भाई के लिए any brother, he did not have any brother. या फिर अब देखिए Had के साथ नो भी तो एक कैटेगरी है। यहाँ पर दो, तीन, चार, पाँच ऐसा तो नहीं बताया गया। ऐसे में आप हेड का, हेड के साथ नो का यूज कर सकते हैं। उसका कोई भाई नहीं था, ही हैड नो ब्रदर। ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी बताया। तो ये दो तरीके तो हो सकते हैं। देयर के साथ कैसे बन सकता है? देयर वॉज नो, नो ही आएगा ना, क्योंकि देयर के साथ नो आता है। देयर वॉज, वॉज क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि यहां पर एक से ज्यादा भाइयों की बात तो नहीं कर रहा हूं मैं। There was no brother, no brother of his, उसका, ऑफ हिज, तो ही आ गया ऑब्जेक्टिव पार्ट में, there was no brother of his. तो एक ही सेंटेंस को तीन अलग-अलग तरीकों से बनाने का देखिए कितनी इंटरेस्टिंग चीज है। उसके दो भाई नहीं थे, ये भी नेगेटिव सेंटेंस है। यहां पर काउंटिंग हो गई, दो भाई, काउंटिंग हो गई तो हैड नो का यूज तो यहां पर हो नहीं सकता। या तो सेंटेंस को डिड नॉट हैव के साथ बनाइए, नेगेटिव है डिड नॉट हैव के साथ, या फिर देयर के साथ। तो कैसे बनेगा? उसके दो भाई नहीं थे, he did not have two brothers, या फिर देयर वर, वर क्यों? क्योंकि दो भाइयों की बात हो रही है, एक से ज्यादा है। There were no two brothers of his. दोनों सेंटेंसेस को लिख देता हूं। अब आप खुद ही देख सकते हैं कि ये तरीका उतना अच्छा नहीं दिखता, ये तरीका ज्यादा अच्छा लगता है, he did not have two brothers. उसी तरह से ये he did not have any brother, और इससे भी अच्छा दिखता है ये ही हैड नो ब्रदर। तो जब एक की भी बात नहीं हो रही और नेगेटिव है सेंटेंस, तो हैड नो का यूज करना कितना अच्छा लग रहा है, ही हैड नो ब्रदर। लेकिन जब भी काउंटिंग हो गई, हैड नो नहीं कह सकते। हाँ, देयर का यूज तो आप किसी भी केस में कर सकते हैं जब भी सब्जेक्ट में था या सब्जेक्ट के भाई बहन थे। अच्छा, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। क्या उसके दो भाई थे? इंटरोगेटिव सेंटेंस हो गया। क्या उसके दो भाई थे? आप यस या नो में जवाब दे सकते हैं, इसलिए डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर तो नहीं आएगा। Did he have two brothers? क्या उसके दो भाई थे? Did he have two brothers? और या इसी सेंटेंस को देयर के साथ बना लेते हैं। अब जब इंटरोगेटिव सेंटेंस है तो ऑब्वियस सी बात है वॉज वर देयर से पहले आएगा। Were there two brothers of his? अच्छा, अगर यही सेंटेंस ऐसा होता, उसके दो भाई क्यों थे, क्यों डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर क्यों आ जाता, तो वाई का यूज कर लेते ना। Why did he have two brothers, why did he have two brothers, या फिर why were there two brothers of his. तो वाई का यूज हर बार क्या होता है, शुरुआत में लग जाता है। उसके कितने भाई थे, कितने भाई, कितने भाई के लिए हम क्या कहते हैं? How many brothers. कितना या कितने के साथ लग करके आ जाता नहीं पूरा डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का पार्ट। How many brothers, उसके यानी कि सब्जेक्ट है वो। How many brothers did he have, या फिर देयर के साथ how many brothers were there, were there उसके ऑफ हिज। अब अगर आपको याद हो तो मैंने जब कैटेगरी टू प्रेजेंट की बताई थी, पास्ट की, ये तो पास्ट की है, प्रेजेंट की जब बताई थी, सेम यही सेंटेंस वहां पर था, उसके कितने भाई हैं, उस समय हैं कहा था। तो मैंने आपको याद होगा ये बताया था कि ऑफ हिज, जो कि ऑब्जेक्टिव पार्ट में यहां पर आपको दिख रहा है, इसको how many का जो डब्ल्यू एच फैमिली का पूरा मेंबर बन गया उसके साथ में ही यूज करते हैं। How many brothers of his were there. और अगर आपको ध्यान हो तो मैंने डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर के वीडियो में भी बताया था उसके कितने भाई, how many brothers of his, मेरे कितने भाई, how many brothers of mine. इस तरह से ये पूरा ही डब्ल्यू एच फैमिली का पार्ट बन जाता है। तो ये तरीका है इंग्लिश का, मैंने आपको एक्सप्लेन किया था पिछले वीडियो में। ये दो तरीके हैं इस सेंटेंस को बनाने के। अब देखिए ये सेंटेंस, किसके थे दो भाई, कौन था वो जिसके दो भाई थे, कौन था वो। तो जब मैं कहता हूं किसके थे दो भाई, तो डब्ल्यू एच फैमिली का जो ये मेंबर है कौन, ये सब्जेक्ट को ही पूछ रहा है, तो ये कैटेगरी आएगी। हु, ऐसे में आप कौन कहते हैं, कौन था वो जिसके दो भाई थे, कौन, इस कैटेगरी में कौन वाली बात होती है तभी तो ये आता है ये सब। तो who had, who had two brothers. लेकिन जब इसी सेंटेंस को देयर के साथ बनाना है तो कौन नहीं पूछना है, फिर कौन नहीं पूछना है, किसका। ये पूरा डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर है और ये बात मैंने प्रेजेंट में भी आपको बताई थी। हुज, किसके थे, whose were there two brothers. देखिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, आप हर वीडियो को लाइन से देखिए, पूरा देखिए, क्योंकि सेम चीज को दोबारा से एक्सप्लेन करने में ऑब्वियसली जिन्होंने ऑलरेडी वीडियो को देखा है उनका टाइम वेस्ट होगा। तो मैं इसलिए बार-बार एक चीज को एक्सप्लेन नहीं करता हूं, लेकिन अगर आप पिछली वीडियोस को देख रहे हैं तो ये आसानी से आप समझ पा रहे हैं कि मैंने यहां पर हुज का यूज क्यों किया है। ये देखिए, ये आज की वीडियो का होमवर्क है। आपने सिंपल सेंटेंस पास्ट की दोनों कैटेगरीज को पढ़ा। कैटेगरी वन में था, थे, थी, समय से आ गया तो Was were की जगह पे Had बीन।
आपने ये भी देखा ऑब्जेक्ट नहीं है, देयर का यूज। कैटेगरी टू, पास था, में था, भाई बहन थे। आप जानते हैं Had का यूज करते हैं, did not have का यूज नेगेटिव में। और जब काउंटिंग ना हो रही हो, दो भाई, दो बहन, दो किताबें, दो पेंसिल, ऐसे में आप Had नो का यूज कर सकते हैं। काउंटिंग होगी तो नहीं कर सकते। और जब भी सेंटेंस में सब्जेक्ट में था, यानी सब्जेक्ट के अंदर था, या सब्जेक्ट के भाई थे, बहन थे, दोस्त थे, अंकल थे, ऐसे में देयर के साथ Was were का यूज कर सकते हैं। और जब भी करें उसके बाद नो का यूज करें नेगेटिव सेंटेंस में। ये दोनों कैटेगरीज को आपने अच्छे से समझा रूल्स के साथ। अब ये है तीन सेंटेंस। उस किताब में क्या लिखा हुआ था, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, इसे आपको इस वीडियो के कमेंट्स में बना के लिखना है। इसे भी किस किस के पास घर नहीं था, आप कब से ऑफिस में थे। अगर आज की वीडियो को आपने ध्यान से देखा है तो इन तीनों सेंटेंसेस को आप इजीली बना सकते हैं। उम्मीद है आज के इस वीडियो से आपने कुछ सीखा है। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।